एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Translation के Exercise 110 के सॉल्यूशन को लेकर, जिसमें ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। Friends, ये Exercise 110 है और इससे पहले अभी आपको ऊपर में जो लिंक दिखाई दे रहा होगा Exercise 109 का, तो इसका मतलब है कि मैंने Exercise 1 से लेकर के पूरे 108 तक का जो है वो वीडियो बना दिया है। तो उसको भी आप जा कर के Playlist आगे मिलेगा, वहाँ से देख सकते हैं। दो Playlist मिलेगा, एक में आपको जो है वो 1 से लेकर 100 तक का मिल जाएगा और दूसरे में 101 से लेकर के लास्ट तक के वीडियोज आप सभी को मिल जाएंगे। तो अभी इस एक्सरसाइज में जो है वो आपने देख, इसमें है देखा है, किया है या चुका है, चुका है, चुके हैं, चुकी हैं, या फिर आ है, ए है, ई है। देखा है, आ है, या खाया है तो खाया है या खाया ये वाला है। तो ये जो है इसकी पहचान होती है। ये एक्चुअली जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट से रिलेटेड ट्रांसलेशन है। और मैं एक ज़रूरी बात आपको बताना चाहूँगा, यहाँ तो ये सॉल्यूशन वीडियो है, यहाँ मैं आपके ट्रांसलेशन का आंसर बताऊँगा, बट यदि आप टेंस को बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर के हीरो लेवल तक यानी एडवांस लेवल तक सीखना चाहते हैं तो हम आपको अभी Playlist नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगा, जिसमें current grammar topics in English, और उसमें आपको जो है टेंस, वॉइस नरेशन सब के, तो टेंस के वीडियोज़ आप देख लें, वहाँ मैंने एकदम स्टार्टिंग से बताया है, तो अच्छा रहेगा। ये तो सॉल्यूशन वीडियो है। चलिए तो अब शुरू करते हैं। तो इसमें करना क्या है, ऐसा चुका है, चुकी है या आ है, ये है रहे, तो इसमें जो है ये हैव या हैज़ को शुरू में रखेंगे, फिर उसके बाद सब्जेक्ट रख लेंगे, फिर उसके बाद भी थ्री रखेंगे, फिर उसके बाद जो है यदि कोई ऑब्जेक्ट है तो उसको रखेंगे, है ना। यहाँ हैव या हैज़, यहाँ पर सब्जेक्ट, यहाँ पर भी थ्री, और उसके अलावा यहाँ कुछ बचेगा तब, और नॉट रहे तो इसी सब्जेक्ट के बाद जो है वो हम नॉट लगा देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और पिछले एक्सरसाइज में मैंने हैव और हैज़ के बारे में भी बहुत इजी ट्रिक में बता दिया, वैसे तो कई वीडियोज़ में बताया, बट 109 के वीडियो में मैंने बता दिया है। क्या बताया था, शॉर्ट में बता देता हूँ। आई, वी और यू, इनमें रट लो कि आप हैव लगेगा, इसके अलावा अधिक का जो बोध हो उसमें भी हैव ही लगेगा। आप कहेंगे कि ये अधिक क्या होता है, अधिक है the boy है तो एक है, the boys है तो अधिक है, my brother है तो ए, एक है, माई ब्रदर्स है तो अधिक है, तो अधिक वाले में भी हैव लगेगा, और जिसमें एक का बोध हो उसमें जो है वो हैज़ लगेगा, ठीक है। और डिटेल में और मैंने पिछले एक्सरसाइज में बताया तो वहाँ से देख लेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। क्या आपने राम को देखा है, हैव you seen Ram. क्या तुमने भगवान को देखा है, हैव you seen God.
क्या आपने भोजन किया है? Have you taken meal. सब में वही है, फिर सब्जेक्ट, फिर we three, फिर जो ऑब्जेक्ट है वो। क्या राम ने अपना काम किया है? Has Ram done his work. अपना का हिज, यहाँ ओन नहीं लगाएंगे, वो मेरा अपना उसका अपना तब लगता है। क्या वे लोग जा चुके हैं? Have they gone. क्या भारत ने उन्नति की है? Has India progressed. बनेंगे आगे, क्या मेरे भाई ने कुछ नहीं किया है? Has my brother done nothing. या फिर आप यहाँ पर कर सकते हैं हैज़ my brother, है ना, और फिर यहाँ पर नॉट और तब डन, उसके बाद एनी नथिंग की जगह एनीथिंग। आगे भी आपको ऐसा मिलेगा कि नॉट प्लस एनीथिंग नथिंग, या तो नॉट और एनीथिंग आप लिखो या फिर डायरेक्ट नथिंग कर दो, ठीक है। फिर है क्या बच्चे पाठशाला नहीं गए हैं? Have the children not gone to school. क्या आपका भाई नहीं खेल चुका है? आपका भाई, देखिए एक का बोध हो रहा है, है ना, इसलिए आपके भाई होता तो अधिक का बोध होता, तो has your brother not played. क्या आपने मैच नहीं जीता? Have you not won the match. Win इसको पढ़ेंगे वन नहीं वन पढ़ेंगे, one O N E one जैसे उच्चारण होता है, बस समझिए वही। अगला है क्या राम तुमसे नहीं मिला? Has Ram not met you, है ना, या मेट विथ you भी चलता है, लेकिन मेट से ही काम चल जाता है। फिर है क्या आपने दवा नहीं ली है? तो have you not taken medicine. दवा लेना यानी खाना तो टेक ही होता है, उसमें ईट नहीं लगाएंगे। अगला है क्या उसने परीक्षा पास नहीं की है? आ, क्या उसने परीक्षा पास नहीं की है? यहाँ पर एक मिस्टेक हो गया, यहाँ पर हो जाएगा, ये दोनों गलत है, यहाँ हो जाएगा हैज ही या फिर शी, है ना, नॉट पास द एग्जामिनेशन. मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ और करेक्शन करवा दूंगा। देखिए मैं कुछ लोग इस पे पूछते रहते हैं कि सर ये मिस्टेक कैसे हो जाता है। भैया प्रिंटिंग में ऐसे होते रहते हैं, बट मैं आपको सही बताता हूँ। क्यों? क्योंकि मैं टीचर हूँ, मैं दिन भर स्कूल में रहता हूँ, फिर कोचिंग पढ़ाता हूँ, फिर यहाँ रात को ही मैं करता हूँ। हरासमेंट होती है, फिर भी कितने भी हरासमेंट, नींद में भी हूँ तो टीचर पहले हूँ, इसलिए आपको गलत नहीं बताऊँगा, तो इसलिए हो जाता है मिस्टेक। तो यहाँ पर हो गया कि has he not pass the examination हो जाएगा। फिर क्या वे लोग तुम्हारे पास नहीं आए हैं? Have they not come to you. पास का टू हो जाता है, कम टू मी मेरे पास आओ। क्या तुम्हारी पत्नी ने एक साड़ी खरीदी है? योर वाइफ एक ही है, है ना, इसलिए जो है वो हैज़ लगेगा। Has your wife bought a sari. Sari का spelling S A R double E भी होता है और एस ए आर आई भी होता है। क्या वह झूठ बोला है, है ना, क्या झूठ बोलना का टेल ए लाई होता है, तो इसी का भीतरी हो जाएगा has he told a lie. क्या वे लोग उपहार लाए हैं? Have they लाए हैं। यहाँ पर एक और मिस्टेक हो गया, और ये है ब्रिंग होता है लाना का, और ब्रिंग का जो है B R O U G H T होता है, है ना। इसका भी मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ ताकि करेक्शन करवा दूंगा। तो यहाँ पर आप लोगों को, है ना, फिर से यहाँ देख लेंगे, यहाँ पर ये आर लग जाएगा, है ना, ब्रॉट, ब्रॉट अ प्रेजेंट। क्या तुमने उसे तंग नहीं किया? Have you not vexed him या हर, है ना, उसे, उसे क्लियर नहीं कि मेल है या फीमेल, तो हिम या हर दोनों में से कोई एक हो सकता है। क्या राम पटना नहीं गया है? Has Ram not gone to Patna.
फिर है क्या तुम झूठ नहीं बोले हो, है ना, या क्या तुमने झूठ नहीं कहा है, दोनों का एक ही होगा। Have you not told a lie, क्या उसने सच कहा है, है ना, सच कहना या सच बोलना एक ही बात है। हैज़ ही, है ना, अब यहाँ सी भी हालांकि हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, ही की जगह सी भी हो सकता है। स्पोकन द ट्रूथ, क्या उसने अपना काम नहीं किया है, Has he not done his work. अब यहाँ पर भी आप कहेंगे तो यहाँ पर भी यहाँ आप चाहे तो यहाँ शी और यहाँ हिज की जगह हर लगा सकते, क्लियर नहीं है। उसने, उसने अब महिला के पुरुष पता नहीं चल रहा है। इस प्रकार से Friends ये यहाँ पर समाप्त हो गया ये एक्सरसाइज। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट करें, मैं रिप्लाई ज़रूर देता हूँ थोड़ी देर से ही, और ख़ुद से ही मैं आप सबों के नेम्स में देखता रहता हूँ। मेरे पास कोई टीम नहीं है आप लोगों का। हाँ यह है कि सहयोग रहा और हमारी इनकम आने लगेगी। अभी तो न के बराबर इनकम आती है, तीन चार महीने पे आ जाता है, है ना, क्योंकि हंड्रेड डॉलर पूरने के लिए तीन चार महीने मेरे चैनल पे लग जाते हैं। आप लोगों का सहयोग रहा तो पैसे आएंगे तो टीम भी बनेगी। लेकिन मैंने प्रॉमिस बहुत शुरू में किया था कि कमेंट मैं तब भी पढ़ूंगा, ज़रूर पढ़ूंगा, चाहे कोई गलत कमेंट ही करे तो बेशक उसका रिप्लाई नहीं करूंगा गलत वालों का, लेकिन मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और सवाल हो तब तो ना देने का कोई सवाल ही नहीं है, इसलिए आप सवाल करें। हाँ ये है कि मैं ये चाहूँगा कि जब आप कमेंट करें कोई कन्फ्यूज़न हो तो क्वेश्चन ज़रूर लिख दें, जिससे कि मुझे रिप्लाई करना आसान होगा, वरना फिर बुक खोलो फिर वो एक्सरसाइज खोलो तो दिक्कत होती है, है ना। तो इसलिए, और चैनल पे नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जैसा कि मैं अपने वीडियोज़ में देखता रहता हूँ, जो हमारा एनालिटिक आता है कि 80 टू 85% ऐसे लोग हमारे चैनल को देखते हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया। तो सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो हमारे वीडियो जल्दी जल्दी आपके पास कैसे आएंगे और आपको ढूंढने में भी दिक्कत होगी। तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक तो पहुँचे पहुँचे ही, पहले के वीडियोज़ आपको ढूंढने में आसानी हो। और कभी-कभी लोगों को ये कन्फ्यूजन होता है कि सर 75 एक्सरसाइज का नहीं मिल रहा है, तो आपको बड़ा आसान सा तरीका है, आप लिखिए एक्सरसाइज 75 ऑक्सफोर्ड, या सीधा ऑक्सफोर्ड ना भी लिखे तो आप लिख दीजिए करेंट ग्रामर या करेंट ट्रांसलेशन, जिसका भी खोजना हो, है ना, करेंट ग्रामर या करेंट ट्रांसलेशन जो भी है, बस इतना लिख दो, Oxford current grammar, Oxford current translation, या जूनियर भी खोजना हो तो, और बस उसके साथ लगा दीजिए आप GT Guruji, वो आपको पहले दूसरे या तीसरे नंबर पर ही मिल जाएगा, नीचे आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सब्सक्राइब कर लेंगे तो और आसानी से मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ना पसंद आए तो डिसलाइक करें, और यदि आप अपनों का करते हो केयर तो इस वीडियो को कर दे शेयर। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।